आज हम बनाएंगे वेजिटेबल मसाला खिचड़ी। हम इसे एकदम सिंपल तरीके से बनाएंगे और टेस्ट ऐसा कि हर बार ऐसे ही बनाना पसंद करेंगे। बहुत ही ज़्यादा मज़ेदार और स्वादिष्ट बनती है। तो चलिए वेजिटेबल मसाला खिचड़ी बनाना शुरू करते हैं। वेजिटेबल खिचड़ी बनाने के लिए मैंने यहाँ पर एक कटोरी चावल लिए हैं और एक कटोरी मूंग की धुली दाल ली है। मैंने यहाँ पर चावल टुकड़े वाले लिए हैं, आप यहाँ पर चावल कोई भी इस्तेमाल कर सकते हो। रेशो मैंने यहाँ पर दोनों का सेम रखा हुआ है, आप चाहें तो यहाँ पर मूंग की दाल छिलके वाली भी ले सकते हो। अब हम चावल और दाल को एक बाउल में डाल देंगे और इन्हें दो से तीन पानी में अच्छे से धो लेंगे। तो यहाँ पर मैंने दाल और चावल को अच्छे से धो लिया है। अब हम इसमें दो गिलास पानी डाल देंगे और इन्हें एक घंटा भीगने के लिए रख देंगे। इससे क्या होगा, हमारे दाल चावल अच्छे से फूल जाएंगे। हम एक प्रेशर कुकर लेंगे और इसमें दो बड़े चम्मच Oil डाल देंगे। Oil को हम अच्छे से गर्म कर लेंगे। यहाँ पर हमारा Oil अच्छे से गर्म हो चुका है। अब हम इसमें एक टीस्पून जीरा डाल देंगे और साथ में छह शिया मिर्च और तीन लौंग डाल देंगे। इसी के साथ एक तेज पत्ता डाल देंगे और साथ में दो हरी मिर्च बारीक चॉप की हुई डाल देंगे। हम इसमें आठ से दस करी पत्ता डाल देंगे। अगर आपके पास थोड़ी सी हींग हो तो आप इसमें वो भी डाल सकते हो। अब हम सभी को हल्का सा भून लेंगे। और यहाँ पर मैंने सभी को अच्छे से भून लिया है। अब हम इसमें चॉप की हुई आधा Cup beans डाल देंगे। इसी के साथ हम इसमें आधा कप फ्रेश मटर डाल देंगे। अगर आपके पास फ्रेश मटर नहीं है तो आप इसमें फ्रोज़न मटर भी डाल सकते हो। और अब हम इसमें दो मीडियम साइज़ की गाजर कट की हुई डाल देंगे। इसी के साथ हम इसमें एक मीडियम साइज़ की शिमला मिर्च कट की हुई डाल देंगे और साथ में कट की हुई थोड़ी सी गोभी डाल देंगे। आप यहाँ पर अपनी पसंद की कोई भी सब्जी डाल सकते हो। अब हम सारी सब्जी को अच्छे से मिला लेंगे। और यहाँ पर हमने सारी सब्जी को अच्छे से मिला लिया है। अब हम इसमें दो मीडियम साइज़ के आलू डाल देंगे। आलू को भी मैंने छोटे पीसेस में कट कर लिया है। और अब हम सारी सब्जियों को तीन से चार मिनट के लिए मीडियम फ्लेम पर अच्छे से भून लेंगे। और यहाँ पर हमारी सब्जी को भूनते हुए तीन से चार मिनट हो गए हैं। अब हम इसमें थोड़े से मसाले पाउडर डालेंगे। सबसे पहले हम इसमें एक टीस्पून हल्दी पाउडर डाल देंगे और साथ में एक टीस्पून धनिया पाउडर डाल देंगे। बस इसमें और ज़्यादा मसाले नहीं जाते हैं क्योंकि हम ये खिचड़ी भंडारे वाली बना रहे हैं और भंडारे वाली खिचड़ी में ज़्यादा मसाले नहीं डलते हैं। अब हम हल्दी और धनिए को सब्जियों के साथ में अच्छे से मिक्स कर लेंगे और दो मिनट के लिए और भून लेंगे। और यहाँ पर हमने मसालों का कच्चापन जाने तक सब्जियों के साथ में दो मिनट भून लिया है। यहाँ पर हमारे दाल और चावल अच्छे से भीग चुके हैं। अब हम दोनों को कुकर में डाल देंगे। और अब हम दाल और चावल को सब्जियों के साथ में दो से तीन मिनट के लिए मीडियम फ्लेम पर अच्छे से भून लेंगे। और आप इस तरह से ये खिचड़ी बनाकर देखिएगा, बहुत ही ज़्यादा टेस्टी और मज़ेदार बनती है। और यहाँ पर हमने चावल और दाल को सब्जियों के साथ में दो से तीन मिनट के लिए अच्छे से भून लिया है। और अब हम इसमें कट किए हुए दो मीडियम साइज़ के टमाटर डाल देंगे। हम टमाटर को भी सभी के साथ में अच्छे से मिक्स कर लेंगे। और आपने नोटिस किया होगा हमने यहाँ पर लहसुन प्याज नहीं डाला है, क्योंकि भंडारे वाली खिचड़ी में लहसुन प्याज नहीं डलता है।
और यहाँ पर हमने टमाटर को भी अच्छे से मिला लिया है। अब हमें खिचड़ी को पकाना है। तो हम इसमें आठ कटोरी पानी डाल देंगे। हमने यहाँ पर एक कटोरी चावल और एक कटोरी दाल ली थी, इसलिए हमने इसमें चार गुना पानी डाला है। और अब हम इसमें डेढ़ टीस्पून नमक डाल देंगे। नमक आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग कम या ज़्यादा कर लीजिएगा। हम नमक को भी सभी के साथ में अच्छे से मिला लेंगे। और यहाँ पर नमक हमने अच्छे से मिला लिया है। अब हम कुकर को ढक देंगे और गैस की फ्लेम को हाई करके इसमें एक उबाल आने देंगे। और ये देखिए, इसमें उबाल आ चुका है। अब हम सभी को अच्छे से मिला लेंगे। इस खिचड़ी को पकने में तकरीबन 20 से 25 मिनट का टाइम लगता है। अच्छे से मिलाने के बाद हम इसे फिर से ढक देंगे और हम यहाँ पर गैस की फ्लेम को लो कर देंगे। लो फ्लेम पर हम इसे पकाएंगे। और यहाँ पर हमारी खिचड़ी को पकते हुए अभी 10 मिनट हुए हैं। अब हम इसे फिर से अच्छे से मिला लेंगे। हमें यहाँ पर खिचड़ी में थोड़ी थोड़ी देर बाद ऐसे ही चम्मच चलाते रहना है। क्या होगा, जो हमारी खिचड़ी है वो नीचे नहीं लगेगी। और यहाँ पर हमारी खिचड़ी को पकते हुए 20 मिनट हो गए हैं। अब हम सर्विंग स्पून से खिचड़ी को अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। हमारी खिचड़ी एकदम परफेक्ट बनकर तैयार है और सभी चीज़ें अच्छे से पक चुकी हैं। अब हम खिचड़ी का और भी ज़्यादा टेस्ट बढ़ाने के लिए हम इसमें एक तड़का लगाएंगे। हम एक पैन लेंगे और इसमें एक टेबल स्पून देसी घी डाल देंगे। आप चाहें तो ये तड़का ऑयल में भी लगा सकते हैं। अब हम इसमें हाफ टी स्पून ज़ीरा डाल देंगे और साथ में एक टीस्पून कसूरी मेथी डाल देंगे। और जब ज़ीरा हल्का सा तड़क जाएगा हम इसमें तीन हरी मिर्च डाल देंगे। हम इसमें एक टीस्पून कश्मीरी लाल मिर्च का पाउडर डाल देंगे और सभी को अच्छे से मिक्स कर लेंगे। हमारा तड़का एकदम तैयार है। अब हम तड़के को खिचड़ी में डाल देंगे और साथ में एक टीस्पून गरम मसाला पाउडर डाल देंगे। इसी के साथ हम इसमें चॉप किया हुआ हरा धनिया डाल देंगे। अब हम सभी को अच्छे से मिक्स कर लेंगे। हमने यहाँ पर गैस की फ्लेम को ऑन कर लिया है और एक से डेढ़ मिनट के लिए हम खिचड़ी को और पका लेंगे। से डेढ़ मिनट के बाद हमने गैस की फ्लेम को बंद कर दिया था। हमारी खिचड़ी एकदम परफेक्ट बनकर तैयार है। और ये लीजिए, हमारी भंडारे वाली खिचड़ी एकदम परफेक्ट बनकर तैयार है। और आपने देखा, हमने इसे एकदम सिंपल तरीके से बनाया है। बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बनती है, तो आप इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई कीजिएगा। फैमिली और फ्रेंड्स में मेरी वीडियो को ज़रूर से शेयर कीजिएगा। और आप मेरे चैनल पर न्यू हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना। Thanks for watching.